नमस्ते फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope सब अच्छे होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो बना रही हूँ मेथी के टेस्टी पराठे। किस किस को पसंद है सर्दी में? मुझे तो बहुत ज़्यादा पसंद है। और चलो ये सब तो काम घर के होते रहते हैं, हम अपने मेन काम पर आते हैं। Aao bhan chugli kre। तो उम, क्या हुआ ना, बराबर में थोड़ी दूरी पे रहती हैं, तो अगर वो लेडीज़ है लाइक वो कुछ भी बोलती है ना, तो उनके हस्बैंड उनकी तरफ को आंखें निकालने लगते हैं। एक दिन मैंने उनसे पूछा कि ऐसा क्यों है, जब आप कुछ बोलती हो या जवाब दे रही होती हो तो आपके हस्बैंड आपकी तरफ को आंखें दिखाने लगते हैं। तो वो कहने कहने लगी मैं आपको बाद में बताऊंगी। तो क्या हुआ ना, एक दिन वो आके मेरे पास बैठी और बोली कि यार वो आंखें नहीं दिखा रहे होते, एक्चुअली उनको मेरा ज़्यादा बोलना पसंद नहीं है। तो मैंने बोला कि जब शादी आपकी हुई थी तो आपसे ये कहा गया था कि आप पूछा नहीं गया था आप गूंगी हो या बोल सकती हो? तो वो हंसने लगी और दुखी भी थी, क्योंकि कुछ पतियों को पत्नी का बोलना बिल्कुल भी पसंद नहीं आता। पत्नी उन्हें बोलने वाली चाहिए, लेकिन शादी के बाद उन्हें क्या चाहिए कि वो सबकी सुने, लेकिन जवान को हमेशा बंद करके रहे, किसी से ना बोले, कुछ ना कहे, चाहे कोई गलत हो चाहे सही हो। तो इससे तो गूंगी पत्नी ले लो, वो सुनेगी, बोलेगी तो कुछ है नहीं। तो मतलब वो दुखी भी थी और हंस के इसलिए दिखा रही थी कि भाई पति है, रिस्पेक्ट तो बनती है। हम पत्नियां होती ऐसी हैं कि कितने भी दुख हो पर बाहर नहीं कहते किसी से। वो मेरी क्लोज थी तो उन्होंने मुझे बता दिया। तो यार बात कड़वी है लेकिन सच है कि शादी पढ़ी के लिए पढ़ी लिखी लड़की चाहिए, ठीक है, सुंदर चाहिए, सुशील चाहिए और बोलने वाली चाहिए। और जब शादी के बाद वो घर जाती है, सबसे कम उसे ही बोलना होता है। अगर वो शांत बैठी है तो वो गुणवंती है, अगर वो हंस रही है, बोल रही है, मजाक कर रही है तो वो अच्छी नहीं है, क्योंकि ना अपने घर में तो वो खेलती खाती आई है और दूसरे घर में उसे बोलने का भी अधिकार नहीं है। क्योंकि यार वो बेटी थी तो खिलखिलाती रहती थी अपने घर में, ससुराल में आई अगर वो बोलती है तो अच्छी बात है ही नहीं। तो क्या यार, क्या उसे खुल के जीने का कोई हक नहीं? वो ऐसे बंध जाती है लड़की जैसे उसकी लाइफ में कुछ बचा ही नहीं है। तो मतलब यार यहाँ मेरा फ़ोन गिर गया था एक्चुअली, तो मैंने उठाया इसलिए ना टूटते टूटते बचा सच में। तो वहाँ कहाँ थे हम? तो कहने का मतलब ये है पत्नी बोलने वाली चाहिए, लेकिन घर में कोई उसे जवाब ना दे। आप कितने सहमत हैं मेरी बात से ज़रूर बताइएगा। और किस किस के पति ऐसे हैं जो बिल्कुल पसंद नहीं करते कि उनकी लेडी मतलब वाइफ किसी से बोले या सही बात को सही तरीके से जवाब दे। अगर वो कोई गलत कह रहा है, अगर उसको कोई सही कर रहा है कोई, तो उसमें क्या गलती है यार? वो हम बताएं या कोई और बताए, उसमें क्या फ़र्क पड़ता है?
तो बहुत से घर ऐसे हैं, बहुत से पति ऐसे हैं, पत्नी तो उन्हें बोलने वाली चाहिए, पर उनके घर परिवार में उनसे ऊंची आवाज़ में वो बात ना करे बस, क्योंकि वो बहू है। और जब शादी होती हो रही होती है ना, हम तो बेटी बनाकर ले जा रहे हैं, जैसी हमारी बेटी है वैसे ही आपकी बेटी है। ऐसा हो सकता है क्या कभी? अगर ऐसा होता तो फ़र्क ही नहीं होता किसी में भी। अगर खुद की बेटी हंस रही है, बोल रही है तो कोई बात नहीं, दूसरी बेटी खिलखिला रही है तो अकल नहीं है, समझ नहीं है, तमीज़ नहीं है बोलने की, क्यों इस तरीके से ये बातें करती है यार, देखो इसकी हिम्मत कितनी है। तो कोई बात नहीं गाइस, देखो मैं तो आपसे ये कहूँगी, आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो फिर प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में और सोचिएगा ज़रूर इस बारे में। Bye bye.